Hello friends, welcome to my channel Pooja Patel. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि file system और D B M S के बीच का क्या डिफरेंस होता है। तो स्ट्रक्चर, सबसे पहले हम स्ट्रक्चर वाला पॉइंट देखते हैं। तो file system is software that manages and organizes the file in a storage medium within a computer. मतलब कि कोई एक कंप्यूटर के अंदर ऐसा सॉफ्टवेयर होगा कि जो फाइल्स को ऑर्गेनाइज करेगा और मैनेज करेगा। वो हार्डवेयर में जो हम स्टोरेज यूज़ करते हैं, हार्ड डिस्क और वो एस डी डी, उसका वो इस्तेमाल करेगा। जबकि D B M S में वो एक ऐसा सॉफ्टवेयर होगा कि जो डेटाबेस को मैनेज करेगा। Data redundancy, redundant data can be present in a file system. मतलब कि file system में डुप्लीकेट डेटा हो सकता है, जबकि D B M S में ऐसा नहीं ओकर होता, ऐसा केस रिडंडेंट डेटा का नहीं होता। Backup and recovery, it doesn't provide backup and recovery of data if it is lost. मतलब कि हमारा डेटा अगर खो जाए तो वो बैकअप और रिकवर नहीं कर पाएंगे traditional file system में, जबकि D B M S में डेटा रिकवरी और डेटा बैकअप पॉसिबल हो सकता है। User access, only one user can access data at a time. मतलब कि एक टाइम पे एक ही यूज़र डेटा एक्सेस कर सकता है file system में, जबकि D B M S में ऐसा नहीं होता, मल्टीपल यूज़र्स एक टाइम पे डेटा एक्सेस कर सकते हैं फ्रॉम यूजिंग डेटाबेस। कॉस्ट, तो file system में वो कम एक्सपेंसिव है, जबकि D B M S है वो ज़्यादा महंगा है। डेटा इंडिपेंडेंस, तो डेटा इंडिपेंडेंस file system में ओकर नहीं होता, उसमें जो भी डेटा होता है वो इंडिपेंडेंट होता है एक दूसरे से, जबकि D B M S में डेटा एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है। सिक्योरिटी, तो file system है वो कम सिक्योर्ड है और D B M S है वो ज़्यादा सिक्योर्ड है। File system है वो कम कॉस्टली है, जबकि D B M S है वो ज़्यादा कॉस्टली है। कॉम्प्लेक्सिटी, तो वो कम कॉम्प्लेक्स है file system और D B M S ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। कंसिस्टेंसी, तो file system में कंसिस्टेंसी भी कम है और D B M S में कंसिस्टेंसी ज़्यादा है। Query processing, there is no efficient query processing in the file system. मतलब कि इसमें फाइल सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनाइज और मैनेज ही होती है, उसमें कोई क्वेरी नहीं यूज़ होती, जबकि D B M S में क्वेरी यूज़ होती है। Efficient query processing in there is there in D B M S. तो I hope कि file system और D B M S के बीच का क्या डिफरेंस बेसिक्स हो सकता है, बेसिक पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस, तो वो आपको मेरे वीडियो के थ्रू पता चल गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स लोगों में शेयर कर देना, और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक आके सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching my video.